Aloo ka paratha नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, क्योंकि इंडिया में ऑलमोस्ट सबके घर में आलू का पराठा तो बनता ही है। लेकिन कभी-कभी किसी को दिक्कत आती है कि उनका पराठा अच्छे से फूलता नहीं है, स्टफिंग बाहर आ जाता है। तो आज इन सब प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आने वाला है, क्योंकि आज मैं ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसमें आपका आलू का पराठा एकदम फूला फूला बनेगा, स्टफिंग भी बाहर नहीं आएगा और टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आलू का पराठा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं चार से पाँच आलू। यहाँ पे मैंने दो शकरकंद भी लिए हैं, क्योंकि शकरकंद से आलू के पराठे में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आपके पास शकरकंद नहीं है तो आप ओनली आलू का भी यूज कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से ये सबको हम बॉईल करने के लिए रख देते हैं। तो मैंने कुकर में रख दिया है उनको बॉईल करने के लिए। दो से तीन सीटी आने तक हमें इसे बॉईल करना है। हमारे शकरकंद और आलू बॉईल हो रहे हैं, तब तक हम आटा गूंथ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है, बारीक वाला, जिससे हम रोटियां बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरी भर के आटा लिया है और थोड़ा सा आटा मुझे ज़्यादा लग रहा था तो मैंने निकाल लिया है। तो तकरीबन यहाँ पे मैंने ढाई कटोरी भर के आटा लिया है। और अब इसके अंदर डाल दिया है थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल। तेल यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच जितना लिया है। तेल बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, बहुत ज़्यादा डालेंगे तो भी हमारे पराठे परफेक्ट नहीं बनेंगे। और अब हम आटे को अच्छे से मसलेंगे ताकि सारा तेल आटे में अच्छे से लग जाए। ये स्टेप बहुत ही ज़रूरी है, तो इसका हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। आटे को अच्छे से मसलना है, फिर उसके अंदर हम पानी डालेंगे। यहाँ पे हमें एकदम से पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक सख्त आटा गूंथ लेंगे। आटा हमारा अच्छे से सख्त गूंथ जाए, फिर उसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और फिर से उसे उंगलियों से मसलते हुए फिर से गूंथेंगे। तो इस तरह हम आटा गूंथेंगे तो हमारा आटा एकदम सॉफ्ट बनेगा और अगर आटा सॉफ्ट होगा तो पराठे भी सॉफ्ट बनेंगे। आटा मैंने गूंथ लिया है और अब उसको ढक के रख दिया है मैंने रेस्ट करने के लिए। आटे को रेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी है, तो मैंने उसे दस मिनट के लिए रख दिया है। तो चलिए बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है धनिया पत्ती। धनिया पत्ती में से मैंने डंठल निकाल ली है और धनिया की जो पत्ती है वो ले ली है। धनिया की जो डंठल होती है उसमें बहुत गुण होते हैं, तो उसे हम फेंकेंगे नहीं। तो चलिए पहले धनिया पत्ती को एकदम बारीक चॉप कर लेते हैं। और अब ले लेंगे एक मिक्सचर जार, उसमें डाल देंगे सारी धनिया की डंठल और डाल देंगे दो से तीन मिर्च। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी तीखी वाली मिर्च ली है। मिर्च को इस तरह बीच में से तोड़ के डाल देना है। और अब इसमें डाल दिया है मैंने एक छोटा टुकड़ा अदरक का और दो मुट्ठी भर के मैंने ले लिया है हरा लहसुन। अगर आपके पास हरा लहसुन नहीं है तो आप सूखा लहसुन भी ले सकते हो। अगर आप सूखा लहसुन ले रहे हो तो आठ से दस कलियां ले ले। अगर आपको ज़्यादा टेस्ट पसंद है लहसुन का तो आप ज़्यादा भी ले सकते हो। चलिए अब इन सब का मैंने एक पेस्ट बना लिया है। यहाँ पे हमारे आलू और शकरकंद भी बॉईल हो गए हैं, तो एक बार चेक कर लेते हैं कि अच्छे से बॉईल हुए हैं कि नहीं। तो चलिए अब आलू और शकरकंद भी एकदम अच्छे से रेडी हो गए हैं, तो उन्हें निकाल लेते हैं एक छलनी में। नीचे मैंने एक बाउल रखा है और ऊपर रख दी है छलनी और सारे शकरकंद और आलू को उसमें डाल देंगे। इसे हमें एकदम ठंडा होने देना है और ठंडा होने के बाद हम उसके छिलके निकाल लेंगे। शकरकंद और आलू एकदम ठंडे हो जाएंगे तो उसके छिलके भी इजीली फटाफट से निकल जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे आलू और शकरकंद को छील लिया है।
और अब ज़्यादा बर्तन नहीं बिगाड़ेंगे तो जो बर्तन नीचे रखा था वही मैंने ले लिया है, पानी मैंने फेंक दिया है और बर्तन को धो के मैंने पोंछ लिया है। और अब सारे आलू और शकरकंद को उसमें डाल देंगे और एक मैशर की हेल्प से उसे अच्छे से मैश कर लेंगे। यहाँ पे हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि आलू और शकरकंद अच्छे से मैश हो जाएं। अगर आलू और शकरकंद अच्छे से मैश नहीं होंगे, थोड़े बहुत उसमें पीसीस रह जाएंगे तो हमारे आलू के पराठे परफेक्ट नहीं बनेंगे, आलू के पराठे फट सकते हैं, उसे बेलते समय स्टफिंग बाहर आ सकता है। तो चलिए अब ज़्यादा बर्तन ना बिगाड़ते हुए यहाँ पे मैंने ले लिया है वही कुकर और उसके अंदर डाल दिया है दो चम्मच भर के तेल, एक चम्मच बटर। तेल और बटर थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर उसके अंदर डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा। जीरा थोड़ा सा भून जाए फिर उसके अंदर डालेंगे अदरक, मिर्च, लहसुन और धनिया की डंठल का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच जितना पेस्ट लिया है, इसे हमें एक से दो मिनट के लिए भून लेना है। और अब जो पेस्ट है उसके अंदर ही हमें हल्दी डाल के पहले मिक्स कर लेना है। मैं यहाँ पे भूल गई थी तो मैंने लास्ट में डाला है, आप बना रहे हो तो पहले डाल दीजिएगा, क्योंकि इस तरह करने से जो हल्दी है उसका कच्चापन दूर हो जाता है और जो मिक्सचर है उसमें कलर भी बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पे पेस्ट में हल्दी अच्छे से मिक्स हो जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे आलू और शकरकंद। ऊपर से डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और दो चम्मच भर के मैंने यहाँ पे धनिया जीरा पाउडर डाला है और यहाँ पे मैंने आधा नींबू का रस डाला है, तकरीबन दो चम्मच जितना नींबू का रस होगा। यहाँ पे हमने शकरकंद का यूज किया है तो शकरकंद थोड़ा सा मीठा होता है तो उसकी मिठास को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे हमने नींबू का रस लिया है। अगर आप ओनली आलू का यूज कर रहे हो तो नींबू को स्किप भी कर सकते हो। तो चलिए अब ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा धनिया और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस मिक्सचर को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे क्योंकि मिक्सचर ठंडा होना बहुत ही ज़रूरी है। मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हम आटे को फिर से मसल लेते हैं। तो मैंने एक से दो चम्मच भर के तेल डाला है और फिर से आटे को मसल लिया है। तो आपने देखा कि हमारा आटा कितना सॉफ्ट बन करके रेडी है। यहाँ पे हमारा स्टफिंग भी एकदम ठंडा हो गया है। तो चलिए अब पराठा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो तवे को पहले हम गर्म करने के लिए रख देंगे। मैंने तवे को मीडियम फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दिया है और यहाँ पे मैंने आटे में से एक लोई निकाल ली है। लोई को हम पहले ड्राई आटे से कोट कर लेंगे और इस तरह उसे फैला लेंगे। तो ये देखिए आपको इस तरह उसे फैला लेना है, हाथों से ही हम उसे फैला लेंगे। थोड़ा उसे फैलाएंगे फिर उसमें इस तरह बीच में गड्ढा कर लेंगे और अब इसके अंदर भर देंगे स्टफिंग। तो आप अपने हिसाब से स्टफिंग भर सकते हो, आप जितना स्टफिंग भरना चाहो उतना भर सकते हो, क्योंकि ये बिल्कुल भी बाहर नहीं आने वाला है। तो ये देखिए मैंने कितना सारा इसमें स्टफिंग भर लिया है और अब इस तरह स्टफिंग को थोड़ा सा दबा लेंगे और अब जो आटा है उसकी साइड्स हमें पकड़ के इस तरह बीच में लानी है और इस तरह एक गोला हमें तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि कितना इजीली ये हो रहा है क्योंकि हमारा आटा एकदम सॉफ्ट है। अगर आटा हार्ड होगा तो ये प्रोसेस करने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। तो आटा हमारा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए।
आटे की लोई में अगर आपको थोड़ी सी भी लकीर दिखे तो ये देखिए, इस तरह उसे उंगलियों से दबाना है और उसे ठीक कर लेना है। आटा सॉफ्ट होगा तो एकदम परफेक्टली ये हो जाएगा, बिल्कुल भी इसमें दिक्कत नहीं आएगी। तो ये देखिए, मैंने एक पेड़ा तैयार कर लिया है। दोनों तरफ़ से एकदम इवन होना चाहिए, मतलब कि बिल्कुल भी लकीरें इसमें दिखनी नहीं चाहिए। और अब उसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा सूखा आटा और एकदम हल्के हाथों से उसे हमें बेल लेना है। तो ये देखिए, मैंने उसे एकदम इजीली बेल लिया है, बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर नहीं आया है। यहाँ पे हमारा तवा भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो तवे के ऊपर डालेंगे पहले थोड़ा सा तेल, ताकि हमारा पराठा नीचे से चिपके नहीं। यहाँ पे हमें गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है, मतलब कि एक ही फ्लेम पे हम सारे पराठे सेकेंगे। फ्लेम एकदम लो भी नहीं होनी चाहिए और मीडियम से थोड़ी सी कम होनी चाहिए। तो इस तरह की फ्लेम हम रखेंगे तो हमारे पराठे एकदम परफेक्ट सिकेंगे। तो ये देखिए, पहला पराठा मैंने सेक लिया है और कितना फूला फूला बना है। छोटी छोटी चीज़ों का हम ध्यान रखेंगे तो पराठा एकदम परफेक्ट बनता है। पराठा बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है और फटाफट से सारे पराठे बन जाते हैं। तो आप देख सकते हो कि एकदम परफेक्टली हमारा पराठा फूल गया है और ये देखिए, दूसरा पराठा भी मैंने डाल दिया है और वो भी अच्छे से फूल गया है। aloo ka paratha बनाने के लिए आपको मैंने जो टिप्स दी है, वो टिप्स अगर आप फॉलो करोगे तो आपके भी पराठे इसी तरह फूले फूले बनेंगे। तो आप अब जब भी aloo ka paratha बनाएँ तो ये टिप्स एंड ट्रिक्स याद रखिएगा और इसी तरह अगर आप बनाएँगे तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है और फटाफट से आपके सारे पराठे बन जाएँगे। तो ये देखिए, मैंने फटाफट से सारे पराठे बना लिए हैं। मेरे बच्चों को तो आलू के पराठे बहुत ही पसंद है, तो मैं तो हफ्ते में एक बार उनको बना के खिलाई देती हूँ, क्योंकि इस तरह आसानी से इतने परफेक्ट आलू के पराठे बनेंगे तो कौन नहीं बनाना चाहेगा। तो आप भी इस तरह एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके पराठे कैसे बने हैं। तो चलिए, सारे पराठे मैंने रेडी कर दिए हैं और अब उसे सर्व कर लेते हैं। आलू पराठे के साथ कुछ भी अच्छा लगता है, जैसे केचप हो गया, हरी चटनी हो गई, चाय हो गई, लेकिन मुझे आलू पराठे के साथ सबसे अच्छा दही लगता है। तो दही के साथ आलू पराठे का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया है। और ये दही जो आप देख रहे हो मैंने घर पे जमाई है, मार्केट की बिल्कुल नहीं है और कितनी परफेक्ट दही जमी है। तो अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। और आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।